आपने नाश्ते में क्या बनाया है? पकौड़ी, समोसे, कचौरी या फिर जलेबी या फिर बहुत लंबे समय से हमने नहीं खाए हैं सैंडविच, वो बनाए हैं आज हमने। क्या क्या बनाते हैं आप नाश्ते में, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप जीवन भर स्वस्थ रहना चाहते हैं तो इन सारी चीज़ों को छोड़कर मात्र ये एक चीज़ अपने नाश्ते में ऐड कर लीजिए, जीवन में कभी भी आपको किसी परेशानी से जूझना नहीं पड़ेगा। सारी बीमारियों से आप बचे रह सकते हैं। शरीर में इतनी एनर्जी होगी कि पूरा दिन दौड़ दौड़ करके आप काम करेंगे। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं डॉक्टर मधु आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसा एक नाश्ता जिसका इस्तेमाल करके आप अपने शरीर में खून की कमी को पूरा कर सकते हैं, बॉडी को डिटॉक्स भी कर सकते हैं, एनर्जेटिक रह सकते हैं और इसके अलावा भी ढेर सारे फ़ायदे। कौन सा ये नाश्ता, इसके बारे में वीडियो में हम आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन सबसे पहले जानते हैं कि इस नाश्ते के फ़ायदे क्या-क्या हैं। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर को मिलती है ढेर सारी एनर्जी। अगर आपको थकान रहती है, कमज़ोरी महसूस होती है, आलस बहुत आता है, तो आप आज के हमारे बताए हुए इस एक नाश्ते को आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। ये सारी परेशानियां तो आपकी झट से दूर हो जाएंगी। इसके अलावा अगर आपके शरीर में खून की कमी है, आपको डाइजेशन से रिलेटेड कोई समस्या है, अपच रहती है, गैस एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनती है, तो ऐसे में भी नाश्ते में आपको इस एक चीज़ को इस्तेमाल करना चाहिए। अगर बहुत लंबे समय से बालों के झड़ने से परेशान हैं, स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है या फिर ड्राई स्किन की वजह से अक्सर आपके चेहरे पर डलनेस रहती है, तो उन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए भी नाश्ता बेहद फ़ायदेमंद है। चलिए आपको बताते हैं कि हम किस नाश्ते के बारे में बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं दुनिया के सबसे बेहतरीन और पौष्टिक नाश्ते के बारे में, जो है मूंगफली का नाश्ता। आप सोचेंगे मूंगफली से नाश्ता कैसे बनेगा, ज़रूर बताएंगे वीडियो के एंड में कि किस तरीके से आप मूंगफली से नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि मूंगफली के अंदर ऐसा क्या पाया जाता है जो इससे बना हुआ ये नाश्ता आपको इतने फ़ायदे देता है। मूंगफली के अंदर भरपूर मात्रा में पाया जाता है प्रोटीन। इसके अलावा इसमें बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो कि शरीर को बेहद लाभ देते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स इसमें पाया जाता है, विटामिन बी सिक्स कॉम्प्लेक्स इसमें पाया जाता है और भी बहुत सारे इसके पोषक तत्व हैं जिसकी लिस्ट आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आप मूंगफली का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी याददाश्त को बढ़ाने में भी बेहद मदद करती है। अगर आपको मानसिक तनाव रहता है जिसकी वजह से कम नींद आने की समस्या है, स्ट्रेस में रहते हैं आप, तो ऐसे में आपको मूंगफली का सेवन ज़रूर करना चाहिए क्योंकि इसमें मौजूद ओमेगा सिक्स जो है वो मानसिक तनाव को दूर करता है, शरीर में ब्लड के फ्लो को अच्छा रखता है और जिसकी वजह से आपको एक अच्छी और बेहतर नींद आती है। ये स्ट्रेस को कम करने के साथ साथ खून को साफ करने में भी आपको काफ़ी मदद करती है।
अगर आप बहुत लंबे समय से हाई कोलेस्ट्रॉल से परेशान हैं तो आपको बता दें कि मूंगफली के अंदर ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि आपके शरीर में हाई कोलेस्ट्रॉल को कम करके गुड कोलेस्ट्रॉल को प्रमोट करते हैं, जिसकी वजह से आपको हार्ट ब्लॉकेज से भी छुटकारा मिलता है। तो अगर आप हार्ट ब्लॉकेज से छुटकारा चाहते हैं या फिर अगर आपको हार्ट ब्लॉकेज से बचना है तो ऐसे में मूंगफली का सेवन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। इसके अलावा जिन्हें एनीमिया की दिक्कत है उनके लिए भी मूंगफली का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि इसमें ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो कि शरीर में खून के प्रवाह को बढ़ाते हैं, खून बनाने में मदद करते हैं और खून की सफाई करने में भी आपको काफ़ी लाभ देते हैं। बहुत कम लोग जानते हैं कि मूंगफली के अंदर ऐसे आठ अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं जो कि शरीर के एनर्जी लेवल को हाई से भी हाई पहुंचा देते हैं। अगर आपके शरीर में बहुत कमज़ोरी है, आपको काम करने का मन ही नहीं करता है, तो ऐसे में मूंगफली का सेवन आपको गजब के फ़ायदे देने वाला है। इसके अलावा ये कैंसर से बचाने में भी आपको काफ़ी मदद करती है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। इसका सेवन करते समय कुछ सावधानी आपको ज़रूर रखनी चाहिए, नहीं तो इसके फ़ायदों की जगह आपको फिर नुकसान भी देखने पड़ सकते हैं। अगर आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो ऐसे में भी मूंगफली का सेवन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसके इस्तेमाल से जोड़ों के दर्द में आपको काफ़ी आराम मिलता है। ये शरीर से सूजन को कम करने में मदद करती है। इसके अलावा अगर बहुत लंबे समय से अगर आप ऐसी किसी समस्या से परेशान हैं जैसे घुटनों में, कमर में दर्द या सूजन रहती है, तो उसमें अगर आप मूंगफली के इस नाश्ते का सेवन करते हैं जो हम आपको बताने वाले हैं तो इससे काफ़ी लाभ मिलेगा। हमेशा जवान दिखना चाहते हैं, चेहरे की खूबसूरती बढ़ाना चाहते हैं और अपनी उम्र को अभी रोकना चाहते हैं तो इसके लिए भी मूंगफली आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसमें मौजूद पोषक तत्व आपके शरीर में खून को साफ करने में मदद करते हैं, जिससे आपकी स्किन पर बहुत अच्छा ग्लो आता है और स्किन से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं हैं, चाहे वो झुर्रियाँ, झाइयाँ हों या फिर आपको मुहासों की समस्या हो, उनसे आपको छुटकारा मिलता है। लेकिन ये बहुत कम लोग जानते हैं कि इसके जितने फ़ायदे हैं उतने ही नुकसान भी हैं अगर गलत तरीके से आपने इसका इस्तेमाल कर लिया। गलत तरीका क्या है? अगर आप बहुत अधिक मात्रा में मूंगफली का सेवन करते हैं तो ये आपके शरीर में पित्त को बढ़ा देती है। पित्त बढ़ने से आपके शरीर में वायु बढ़ती है, जिसकी वजह से आपको पेट में गैस बनना, पेट फूलना, पेट में मरोड़ होना या फिर कई बार शरीर में बेचैनी भी महसूस हो सकती है। इसके अलावा अगर आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा मात्रा में कर लेते हैं तो ये आपके खून में यानी कि आपके ब्लड के अंदर पित्त की मात्रा को बढ़ा देती है, जिससे आपके शरीर में फोड़े या फुंसी की समस्या हो सकती है। ऐसा कई लोगों के साथ देखा गया है कि अगर वो लंबे समय तक या ज़्यादा मात्रा में मूंगफली का सेवन कर लें तो रिसर्च के अनुसार उनके शरीर में पित्त बढ़ने की वजह से खून में इन्फेक्शन होने लगता है और इसी वजह से उनके शरीर पर फोड़े और फुंसी की समस्या हो जाती है या शरीर में खुजली होने लग जाती है। तो ये भी इसका एक नुकसान है।
लेकिन इसके नुकसानों को कम करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि बस आप इसे सही तरीके से इस्तेमाल करें। सही तरीका है कि आप इसे भिगो कर इस्तेमाल करें। सीमित मात्रा एक मुट्ठी आप इसे इस्तेमाल करें, लगभग 45 ग्राम की मात्रा में और मैक्स टू मैक्स 50 ग्राम की मात्रा में एक दिन में आप इसका सेवन कर सकते हैं। इससे अधिक मात्रा में अगर इसका सेवन करते हैं तो ये शरीर में पित्त को बढ़ा देती है। जिन लोगों को भी अर्थराइटिस की दिक्कत है उन लोगों की भी मूंगफली का सेवन नहीं करना है, क्योंकि ये आपके अर्थराइटिस कई बार ये आपके दर्द को बढ़ा सकती है। तो अगर आपको जोड़ों में दर्द की दिक्कत है तो ऐसे में भीगी हुई मूंगफली की जगह आप एक मुट्ठी कच्ची मूंगफली खाएं, आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। लेकिन बाकी सभी लोगों के लिए फ़ायदेमंद है भीगी हुई मूंगफली। ये शरीर को पौष्टिकता देने का काम करती है। अगर आप बलवान होना चाहते हैं, अपने वजन को बढ़ाना चाहते हैं तो इसके इस नुस्खे का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा और अगर हेल्दी रहना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो चलिए आपको बताते हैं कि मूंगफली का सेवन आपने कैसे करना है। रोज़ाना रात को अच्छे से धुलकर मूंगफली को आप इसे भिगो कर रख दीजिए। मान लीजिए आपने एक मुट्ठी मूंगफली ली है तो इसे आप लगभग 4 कप पानी के साथ भिगो कर रख दीजिए। पूरी रात भीगे रहने दें। अगले दिन सुबह आपने क्या करना है, इसे हाथ से रगड़ कर इसके छिलके को अलग कर देना है। अगर नहीं हो पा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो मूंगफली है इन्हें पानी से अलग करने के बाद आप इन्हें मिक्सी के जार में डालें। पास कोई बड़ी खरल है तो मिक्सी के जार की बजाय अगर आप इसे खरल में पीसेंगे तो इसके फ़ायदे आपको ज़्यादा मिलेंगे। अगर आप अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो ऐसे में आप इसमें एक केला ज़रूर ऐड कीजिएगा। ये आपके शरीर को पौष्टिकता देने, बल को बढ़ाने, वज़न को तेज़ी से बढ़ाने में आपको काफ़ी मदद करेगा। इसके अलावा ये आपको एनर्जी देने का काम करेगा। आप पूरे दिन लगभग 5 से 6 घंटे शरीर में इतनी एनर्जी महसूस करते हैं, बिल्कुल भी आपको भूख नहीं लगती है, कमज़ोरी महसूस नहीं होती है जब भी आप इसका इस्तेमाल करते हैं। तो आपने एक केला इसके अंदर मिक्स कर देना है, अच्छे से घोट लीजिएगा। मिक्सी मिक्सी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ 2 राउंड के अंदर आप इसको घुमा लीजिएगा। उसके बाद आपने जो है इसे एक कटोरी में निकाल लेना है और अच्छे से एक एक चम्मच को बड़े ही आनंद लेते हुए चबा चबा करके खाना है। सिर्फ ये एक नाश्ता आपके शरीर से लगभग लगभग 100 से भी अधिक बीमारियों को जड़ से ख़त्म कर देगा, जिसका पता भी आपको नहीं चलेगा। आप इसको जो है चबा चबा कर नहीं खा पा रहे हैं या इतना समय आपके पास नहीं है तो दूसरा तरीका है कि आप इसे थोड़ा पानी डाल करके पतला कर लें और उसके बाद किसी गिलास में डाल करके आप इसको पी सकते हैं धीरे धीरे। ऐसा करने से भी आपको इसके पूरे फ़ायदे मिलेंगे, लेकिन चबा करके खाते हैं तो इससे आपको डाइजेशन और ईजी हो जाता है, आपको पेट में किसी तरह की कोई समस्या नहीं होती है। तो ये एक जो नाश्ता है ये सबके लिए फ़ायदेमंद है। आप इसे 5 साल से ऊपर के बच्चे हैं तो थोड़ी मात्रा में बच्चों को दे सकते हैं। लगभग 8 से 10 दाने आप रात को भिगो कर रखें, सुबह खरल में कुचल करके एक केला उसमें मिक्स करके बच्चों को अगर देते हैं तो उनका दिमाग तेज़ होता है। मानसिक विकास के साथ साथ उनका शारीरिक विकास भी बहुत अच्छा होता है, स्किन साफ होती है, शरीर में खून की कमी नहीं होती है और शरीर की इम्यूनिटी तो कई गुना बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर आप अपने लिए इस्तेमाल करते हैं तो यकीन मानिए मात्र और मात्र एक महीना इस नाश्ते को आप करके देखिएगा और इसके फ़ायदे फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि ये आपके शरीर को पूरी तरीके से साफ कर देगा। ये नाश्ता मात्र 10 दिन के अंदर बॉडी के अंदर जमा जितने भी टॉक्सिन्स हैं उनको भी निकालने में आपको मदद करता है। कि ये जानकारी आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छा लगा या नहीं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरी कोशिश रहेगी कि ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर मैं आपके साथ जानकारी शेयर कर सकूं। अगर आप भी मुझसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy. Bye bye. नमस्कार।